युहन्ना का प्रकाशित वाक्य पहला ध्याय जो सुनते हैं और इसमें लिखिवी बातों को मानते हैं क्योंकि समय निकट आया है। जो हमसे प्रेम रखता है और जिसने अपने लोहू के द्वारा हमें पापों से छुडाया है और हमें एक राज्य और अपने पिता परमेश्वर के लिए याजक भी बना दिया उसी की महिमा और पराक्रम युगानियों गरहे आमीन। देखो वह बादलों के साथ आने वाला है और हर एक आँख उसे देखेगी बरन जिन्होंने उसे बेधा था वे भी उसे देखेंगे और प्रत्वी के सारे कुल उसके कारण छाती पीतेंगे। हाँ, आमीन। प्रभु परमेश्वर वह जो है और जो था और जो आने वाला है, जो सर्वशक्ती मान है, यह कहता है कि मैं ही अलफा और ओमीगा हूँ। मैं यहन्ना जो तुम्हारा भाई और यीश्व के क्लेश और राज्य और धीरज में तुम्हारा सहभागी हूँ। परमेश्वर के वचन और यीश्व की गवाही के कारण पतमुस नाम टापू में था, कि मैं प्रभु के दिन आत्मा में आ गया, और अपने पीछे तुरही और थुआ तीरा, और सरदीस, और फिल्विल्फिया, और लौदीकिया में, और मैंने उसे जो मुझ से बोल रहा था, देखने के लिए अपना मुह फेरा, और पीछे घुम कर मैंने सोने की साथ दीवटें देखी, और उन दीवटों के बीच में मनुष्य के पुत्र सरीखा एक पुरुष्य को देखा, जो पाउं तक का वस्तर पहने, और छाती पर सुनहला पटुका बांदे हुए था, उसके सिर और बाल, श्वेत उन, बरन पाले के से उज्वल थे, और उसकी आँखें आग की ज्वाला की नाई थी, और उसके पाउं उत्तम पीतल के समान थे, ज जुमानों भटी में तपाए गए हों, और उसका शब्द बहुत जल के शब्द की नाई था, और वे अपने दाहिने हाथ में साथ तारे लिये हुए था, और उसके मुख से चोखी दोधारी तलवार निकलती थी, और उसका मुह ऐसा प्रज्वलित था, जैसा सूर्य कड़ी धूप के समय चमकता है, जब मैंने उसे देखा, तो उसके पैरों पर मुर्दा सा गिर पड़ा, और उसने मुझ पर अपना दहिना हाथ रखकर यह कहा, कि मत डर, मैं प्रथम और अंतिम और जीवता हूं, मैं मर गया था, और अब देख, मैं युगानियुक जीवता हूं, और मृत्यू और अधलोग की कुझियां मेरे ही पास हैं, इसलिए जो बातें तूने देखी हैं, और जो बातें हो रही हैं, और जो इसके बाद होने वाली हैं, उन सब को लिख ले, अर्थात उन साथ तारों का भेद, जिन्हें तूने मेरे दहिने हाथ में देखा था, और साथ सोने की दीवटों का भेद, वे साथ तारे, सातों कलिस्याओं के दूत हैं, और वे साथ दीवट, साथ कलिस्याएं हैं.